RO water purifier लेने से पहले ये बात आप ज़रूर गौर कर लीजिएगा कि आपके यहाँ के पानी का TDS कितना है। अगर आपके पानी का TDS अगर 200, 250, 300 के ऊपर चला जा रहा है तो वहाँ पे ही आपको ro machine सजेस्ट करनी चाहिए। लेकिन वो सिंगल RO water purifier भी नहीं होना चाहिए, वो होना चाहिए RO plus UV water purifier. क्योंकि अगर वो सिंगल RO water purifier रहेगा तो आपको पानी के मिनरल्स को काफ़ी कम कर देगा। अगर मतलब आरओ का एक बेसिक रूल है कि वो आपके पानी के 90% तक मिनरल्स को कम कर देता है, तो अगर 200 का TDS रहेगा, 200, 250 या 300 तक का भी, तो वो क्या करेगा, वो 20, 25, 30 तक ला के, वाटर का TDS ला के देगा, जो एकदम अनहेल्दी है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, RO plus UV water purifier लेना है। हाँ, और ऐसी काफ़ी सारी जगह है कि जहाँ पे 200, 300 नहीं, काफ़ी 1000, 1200 के घर पे TDS होता है, तो वहाँ पे आपको सिंगल RO water purifier लेना है। क्योंकि अगर वो वहाँ पे 1000 का TDS है तो ऑब्वियसली अगर 70, 80, 90 के रेंज में भी वो वाटर TDS कम करता है तो आपको क्या करके देगा, 100, 120 या 130 तक ला के देगा। तो वहाँ पे ही आपको आरओ सजेस्ट करना है। अदरवाइज आपको लेना है, अगर 200, 250 रहेगा तो आपको लेना है RO प्लस यूवी, और अगर 1000 के ऊपर चला जाता है तो वहाँ पे लेना है आपको सिंगल RO water purifier.